नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका dravyaguna ayurveda में। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं चावल से हम अपने फेस के लिए और अपने बालों के लिए क्या-क्या कर सकते हैं। नॉर्मली rice water आप देखते हैं, काफ़ी लोग बताते हैं कि आपको चावल के पानी से बाल धोने चाहिए, चावल के पानी से आपको मुंह धोना चाहिए, काफ़ी अच्छा रहता है। तो वो चावल का पानी अकॉर्डिंग टू ayurveda क्या होता है, कैसे बनता है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। तो चावल के पानी को आयुर्वेद में Tandulodak कहते हैं, मतलब चावल का पानी। तो इसको बनाने की सही रेसिपी क्या है वो आज हम आपके साथ यहाँ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हमने लिया है एक कप चावल, इसे अच्छे से धो लेना है। तो आपको इस तरीके से इसे एक या दो बार अच्छे से धो लेना है। चावल को धोए बिना आपको यूज़ नहीं करना है। इस तरीके से चावल को धो करके इसका पानी जो है वो हमें अलग कर देना है। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो यही बात आयुर्वेद के अनुसार हमें देखनी है कि पानी कितना ऐड करना है हमें चावल में। अलग-अलग आचार्यों की हम सुने तो आचार्य जो हैं वो चार गुना, छः गुना या आठ गुना पानी बताते हैं Tandulodak के लिए। तो हम यहाँ पर चार गुना पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब आपको कम से कम चार गुना पानी ऐड करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आठ गुना आप कर सकते हैं, इससे ज़्यादा पानी आपको नहीं ऐड करना है। अब हमें इसे ढक करके रख देना है। तो करीब, अ, चार से छः घंटे हमें इसे रखना है। इतने टाइम के बाद हमें इसे काफ़ी अच्छे से इस तरीके से मसलना है ताकि जो चावल का फ्लेवर है वो हमारे पानी में आ जाए अच्छे से। तो इस तरीके से आपको इसे हाथ को अच्छे से धो करके उसके बाद में आप ये प्रोसेस करें। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पानी का जो कलर है वो चेंज हो रहा है, मतलब पानी वाइट हो रहा है। और अब हम इसे छान लेंगे, मतलब ये हमारा जो Tandulodak है वो तैयार है। तो आप चाहें तो छलनी से छान सकते हैं या फिर आप किसी कपड़े से इसे छान सकते हैं। अब जो ये चावल हमारे बच गए हैं इसे आप खीर में या किसी, अ, डोसा वगैरह बनाने में यूज़ कर सकते हैं। और जो हमारा पानी बन गया है वो हमारा Tandulodak है, मतलब चावल का पानी। तो ये सही रेसिपी है चावल के पानी की। आयुर्वेद के अनुसार सही तरीका ये होता है Tandulodak बनाने का। बॉईल करके या फिर ऐसे करके वो चावल का पानी सही नहीं रहता, ये सही रहता है चावल का पानी। तो अब ये चावल का पानी हम थोड़ा सा अलग रख देंगे, इसे हम बालों के लिए काम में लेंगे। और ये जो हमारा चावल का पानी है इससे हम आइस क्यूब बनाएंगे अपने फेस के लिए। तो इस तरीके से हमें एक आइस ट्रे में इसे भर देना है। और ये आइस क्यूब आपके फेस के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। अगर आपके फेस पे रेडनेस, acne या फिर pimples होते रहते हैं तो आप इन आइस क्यूब का यूज़ कर सकते हैं। ये फेस के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। ice cubes मुझे फेस के लिए पर्सनली बहुत पसंद है, फिर वो चाहे प्लेन ice cubes ही क्यों ना हो, और अगर वो आइस क्यूब rice water वाली होती हैं तो और भी अच्छी होती हैं।
तो इसे तो हम रख देते हैं फ्रिज में। और ये जो हमारा चावल का पानी बचा है, इसे हम या तो टोनर यानी स्प्रे बोतल में भर करके फेस पर टोनर की तरह यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप बालों के लिए इसे एक या दो दिन रख करके फर्मेंट होने के बाद बालों में मसाज कर सकते हैं। इससे आपके बालों में जो रूसी होती है या फिर बाल झड़ते हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स दूर हो सकती हैं अगर आप इसे रेगुलर ट्राई करते हैं तो। या फिर इसे पिया भी जा सकता है, चावल का पानी पीने में भी काफ़ी हेल्दी होता है। काफ़ी सारी प्रॉब्लम आपकी इससे दूर होती हैं और कई दवाइयों के साथ भी इसे लिया जाता है। आयुर्वेद में कई दवाइयाँ ऐसी हैं जिसके anupana में हम Tandulodak देते हैं ताकि वो बीमारियाँ जल्दी सही हो जाएं। तो ये हमारी जो आइस क्यूब हैं वो बन करके तैयार हो गई हैं। और ये जो आइस ट्रे है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि इसमें नीचे सिलिकॉन का बॉटम है जिससे आपके ice cubes काफ़ी आसानी से निकल जाते हैं। तो अगर आपको ऐसी आइस ट्रे ख़रीदनी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर जा कर के ख़रीद सकते हैं। ये हमारे चावल के आइस क्यूब रेडी हैं और आप इसे अपने फेस पर काफ़ी अच्छे से अप्लाई करिए और ये काफ़ी स्मूथ आपको फीलिंग देता है, काफ़ी अच्छे आपको रिजल्ट देता है अपने फेस के लिए। तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और ऐसे ही ayurveda की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.